स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। DRDO की तरफ से आप सभी ने नोटिफिकेशन देख लिया होगा, 1900 से ज़्यादा पोस्ट पे वैकेंसी आई है, जिसमें आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स को भी टेक्नीशियन ए की पोस्ट पे अप्लाई करने का मौका मिलेगा। और ये एक ऐसी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जिसका आपको इंतज़ार भी रहता है एंड अभी अपॉर्चुनिटी मिली है तो आपको इसको छोड़ना नहीं चाहिए। तो पूरा पैटर्न भी इस बार एग्जामिनेशन का बदल गया है, पूरा नया पैटर्न इस वीडियो में हम लोग समझेंगे। साथ ही जो आपका टायर वन एंड टायर टू का एग्जामिनेशन होगा टेक्नीशियन ए के सिलेक्शन के लिए, उसको पूरी तरीके से देखेंगे, एक एक स्टेप समझेंगे, जिससे कि आपके लिए एग्जामिनेशन की तैयारी करना आसान हो। तो अगर आप आईटीआई पास आउट हैं एंड आप DRDO में अप्लाई करना चाह रहे हैं, जो कि तीन सितंबर से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, तो आपको तैयारी का भी रोड मैप अपना तैयार कर लेना चाहिए। कैसे आपको स्ट्रेटजी बना के तैयारी करनी है जिससे कि आप एग्जामिनेशन में अच्छा कर पाएँ। और ये एक ऐसी नौकरी है, अगर ये आपको मिल जाती है तो शायद इससे अच्छी job ITI pass out candidates के लिए नहीं हो सकती। सैलरी के साथ साथ medical facilities and other facilities में इतनी अच्छी मिलेंगी कि आपकी पूरी जो लाइफ है वो आप ये समझिए कि एक तरह से सेट हो गई। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा एंड आगे बढ़ें। वीडियो पूरा आप देखेंगे तो पूरा आपको समझ में आएगा। एंड हमने कोशिश की है कि बहुत अच्छे से वीडियो को प्रिपेयर किया जाए जिससे आपको एक एक पॉइंट क्लियर हो सके और आप एग्जामिनेशन को लेकर जब क्लैरिटी होगी तो आप तैयारी अच्छी कर पाएंगे। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से ही वीडियो आगे ट्रेंड कर सकती है और भी लोगों को इससे मदद मिल सकती है। एंड चैनल को सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आने वाले टाइम में जो भी आपको और वीडियो या अपडेट मिलेंगी तैयारी की, वो भी मिलती रहेंगी। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पे अभी आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए सक्सेस। एंड सक्सेस के लिए आपको पता होना चाहिए सही रास्ता। और सही रास्ता क्या है, किसी भी एग्जामिनेशन में सक्सेस होने के लिए सही रास्ता है, पहले उसका पैटर्न और सिलेबस आपको पता हो तभी आप स्टार्ट कर पाएंगे। फिर बाकी जो रास्ते के ऑब्स्टिकल्स हैं, आपकी आदतें, आपका टाइम, वो सब चीज़ें आप सुधारेंगे तो आप उस एग्जामिनेशन में ज़रूर सक्सेस हो सकते हैं। एंड यहाँ पे एक कोट भी हमने आपके लिए रखा है, शायद मैं इससे थोड़ा आपको मोटिवेट कर सकूँ कि if you have the courage to begin, you have the courage to succeed. अगर आप स्टार्ट करने का साहस रखते हैं ना, तो आप सफल होने का भी साहस रखते हैं। तो यहाँ पे रहेगा आपके अंदर साहस और आप ज़रूर सक्सीड होंगे इस वैकेंसी में, हमारी पूरी उम्मीद आपसे है। तो यहाँ पे अगर बात करें सबसे पहले एग्जामिनेशन के लैंग्वेज की, पेपर के लैंग्वेज की, तो वो आपकी रहने वाली इंग्लिश और हिंदी दोनों में, आप उसमें क्वेश्चंस को चेंज करके भी देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे बात करेंगे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन पैटर्न की। पैटर्न इस बार जो है वो काफ़ी बदला हुआ है। टोटल क्वेश्चंस जो आपको मिलेंगे वो मिलेंगे 120। कितने क्वेश्चंस मिलेंगे? 120। और इन 120 क्वेश्चंस को करने के लिए आपको टाइम मिलेगा सिर्फ और सिर्फ कितना, 90 मिनट का। 90 मिनट का आपके पास टाइम होगा 120 क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। मतलब पूरा पूरा आपको एक मिनट भी यहाँ पे नहीं मिलने वाला है एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। इसके बाद पार्ट ए और पार्ट बी, दो पार्ट में आपका पेपर होगा, जिसमें जो पार्ट ए है उसमें नॉन टेक्निकल क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। टोटल 40 क्वेश्चन होंगे।
चार टॉपिक से इसमें क्वेश्चंस रहेंगे, ईच एंड एवरी टॉपिक से आपके 10-10 नंबर के क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। तो 40 क्वेश्चन हो गए आपके non tech. And part B आपका होगा टेक्निकल क्वेश्चन होंगे आपके 80 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके ट्रेड थ्योरी के होंगे, ठीक है। तो दो पार्ट में पेपर हुआ आपका, पार्ट ए में 40 एमसीक्यू 40 नंबर का, पार्ट बी में 80 एमसीक्यू 80 नंबर का। टोटल कितने हो गए 120 नंबर, 120 क्वेश्चन, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कोई नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं है, तो आप सभी लोगों को पूरे 120 क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आने हैं किसी भी हालत में, ठीक है। क्वेश्चंस छोड़िएगा मत, टाइम जैसा भी रहे उसके अकॉर्डिंग आपको स्ट्रेटजी प्लान करनी का आप सारे क्वेश्चंस देखिए। कई बार आप टाइम वेस्ट कर देते हो, लास्ट के कुछ सिंपल क्वेश्चंस आपसे रह जाते हैं जो कि आपके नंबर को काफ़ी अच्छा कर सकते हैं यहाँ पे। तो अब चलेंगे आगे, एक एक जो टॉपिक है नॉन टेक का उसकी डिटेल देखेंगे एंड टेक्निकल के बारे में भी बात करेंगे कि आपको कहाँ से इसकी तैयारी करनी चाहिए। और फॉर्म भरें या ना भरें, तैयारी आप अभी शुरू कर दीजिए। फॉर्म की डेट जब भी स्टार्ट होगी फॉर्म तो आप फिलअप कर ही देंगे। एंड आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कितने लोग ऐसे हैं जो ये फॉर्म फिलअप करने जा रहे हैं और इसकी तैयारी को लेकर सीरियस हैं, क्योंकि फॉर्म तो सभी लोग भरते हैं लेकिन तैयारी को लेकर सीरियस बहुत कम कैंडिडेट दिखते हैं, जिससे हम आपके लिए कोशिश करेंगे अगर ज़्यादा कैंडिडेट्स मिलते हैं तो हम कोशिश करेंगे नॉन टेक के कुछ वीडियोज़ आपको डेली बेसिस पे चैनल के थ्रू स्टडी करवाने के लिए। तो यहाँ पे अब आगे बढ़ें हम लोग, तो यहाँ आप देख लेते हैं पूरा आपका जो एग्जामिनेशन होगा। अभी आपने पैटर्न देख लिया, अब टायर वन और टायर टू दो आपके एग्जाम रहेंगे। टायर वन आपका एक सिलेक्शन प्रोसेस जो कि सीबीटी एग्जाम होगा, जिसकी हमने पीछे बात की, section A and section B दो होंगे, चालीस प्लस अस्सी क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। एंड टायर टू भी आपका रहेगा जो कि क्वालिफाइंग नेचर का है, वो क्या है उसको बाद में देखेंगे। तो टायर वन की बात करें तो सेक्शन ए में जो आपका है इसमें हमने बताया चार टॉपिक रहेंगे। क्या है? Quantitative ability and aptitude, general intelligence and reasoning, reasoning ability, general awareness और इंग्लिश लैंग्वेज बेसिक। इस पे आप लोगों को विशेष करके ध्यान देना होगा, क्योंकि आईटीआई के मैक्सिमम छात्र क्या करते हैं कि इंग्लिश से आप ऐसे भागते हैं जैसे लगता है पता नहीं वो क्या है। मैं जब वीडियोज़ बनाता हूँ पढ़ाने का या कुछ भी, इवन अभी आप सिलेबस में कहेंगे सर ये हिंदी में आपने क्यों नहीं रखा, तो इंग्लिश इतना तो इंग्लिश से आप डरेंगे तो कैसे करेंगे। तो इंग्लिश लैंग्वेज का जो बेसिक नॉलेज है उससे भी दस क्वेश्चंस रहेंगे। अब यहाँ आप ध्यान दीजिए, पहला जो टॉपिक है इससे दस क्वेश्चन रहेंगे, general intelligence and reasoning ability से दस रहेंगे, जनरल अवेयरनेस से भी दस रहेंगे और जनरल जो इंग्लिश लैंग्वेज है बेसिक नॉलेज उससे भी दस क्वेश्चन रहेंगे। तो ये सभी जो दस दस नंबर के क्वेश्चन ना बहुत टफ नहीं होने वाले हैं, बस इसमें आप थोड़ी मेहनत कर लेंगे तो बेसिक इंग्लिश हो गया आपका, जनरल अवेयरनेस चलिए एक बार को टफ हो सकता है थोड़ा, बट जनरल जो ये मैथ है टाइप का ना, इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग एबिलिटी जो रहेगा या क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो रहेगा, ये बहुत टफ क्वेश्चंस नहीं आते हैं, इनको आप आसानी से अच्छे से कर पाएंगे। तो ये तो हो गया आपका चालीस सेक्शन ए का। अब जो सेक्शन बी है इसमें आपका जो ट्रेड या डिसिप्लिन है, आपका जो भी ट्रेड है उस ट्रेड थ्योरी के अस्सी क्वेश्चंस रहने वाले हैं। अब इसमें देखिए यहाँ पे एक आ, पिन पॉइंट ये है कि ये जो 80 क्वेश्चन होंगे ना, इसमें आप अगर अच्छी मेहनत करते हैं तो 60 से 70 क्वेश्चन आप आसानी से सही कर सकते हैं। देखिए, किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन लेने के लिए यहाँ मैक्सिमम मार्क्स 120 है, आपको 120 नहीं लाना है। आप अगर 60 से 70% भी स्कोर कर देते हैं ना इसमें 120 में, तो आप यहाँ पे सिलेक्शन पा जाएंगे आसानी से। मीन्स 120 में से अगर आप 80 से 90 नंबर भी ले आते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो जिन टॉपिक्स पे आपकी अच्छी पकड़ है उन्हें आपको यहाँ पढ़ना होगा। एंड ट्रेड थ्योरी की अगर हम बात करें तो आईटीआई की ट्रेड थ्योरी कोई इतना बड़ा टॉपिक नहीं है। किसी भी ट्रेड थ्योरी में बहुत ज़्यादा से ज़्यादा अगर क्वेश्चंस होते हैं, पूरी बुक आप उठा के देखेंगे तो आपकी जो बुक होती है ना वो कितने सारे टॉपिक्स अगर आप मिलाएंगे, बहुत ज़्यादा आपको जो बुक मिलेगी ना वो 300 से 400 पेज की मिलेगी आपको। ठीक है, ट्रेड थ्योरी की जो बुक होती है 300 से 400 पेज की मिलेगी। आप किसी भी अच्छे पब्लिकेशन की बुक ले लीजिए, इससे ज़्यादा की नहीं रहेगी। एंड आप अगर देखेंगे इन 300 से 400 क्वेश्चन जो पेजेज हैं इनको अगर आप पूरा पढ़ेंगे ना तो इन सभी पेजेज पे जितने भी टॉपिक होते हैं उनसे मैक्सिमम अगर बनेंगे तो आपके 4000 क्वेश्चंस बनेंगे आपके ट्रेड थ्योरी के। एंड इन 4000 क्वेश्चंस को अगर आप एक महीने, दो महीने, तीन महीने में एक से दो बार रिवाइज कर लेते हैं तो आप इस 80 में से 70 नंबर तक ला सकते हैं, ये मेरी गारंटी है। एंड हम कोशिश करेंगे ट्रेड थ्योरी की भी डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड के आपके लिए कम से कम पचास, पाँच सौ से हज़ार क्वेश्चंस का पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे एग्जामिनेशन से पहले, हम ज़रूर प्रिपेयर करेंगे, ये भी हमने अभी से सोच रखा है। ठीक, ये हो गया आपका टायर वन का एग्जामिनेशन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यही आपकी मेरिट बनाएगा, यही आपका सिलेक्शन दिलाएगा। अगला आता है टायर टू जो कि है ट्रेड टेस्ट, जो कि क्वालिफाइंग नेचर का होगा। अब ट्रेड टेस्ट से मतलब जैसे आप फिटर्स हैं, जैसे फिटर का आपका प्रैक्टिकल होता है ना, कुछ इसी तरह का आपका प्रैक्टिकल करवाया जाएगा। इलेक्ट्रीशियन से हैं तो उसका कुछ आपसे प्रैक्टिकल करवाया जा सकता है। इसमें बस आपको क्वालिफाई करना है, जो भी आपको प्रैक्टिकल दिया गया उसे आप प्रॉपर तरीके से परफॉर्म कर पाएँ एंड क्वालिफाई कर पाएँ। मेन मेरिट आपकी यहाँ से बनने वाली, जो कि टायर वन का एग्जाम है। तो सारा जो आपको जोर लगाना ना पहले टायर वन पे लगाना है, यहाँ आप अच्छा कर पाएंगे तो टायर टू की आप तैयारी आसानी से कर पाएंगे और इसे क्वालिफाई भी कर पाएंगे। जनरली एक से दो घंटे का आपका ट्रेड टेस्ट होगा जो कि सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होगा, प्रैक्टिकल स्किल का बेसिकली यहाँ पे टेस्ट होगा। सपोज करिए आप कोपा ट्रेड से हैं, कोपा की अच्छी खासी वैकेंसी है इसमें, तो उस केस में क्या होगा कि आपसे कुछ चीज़ें कंप्यूटर पे परफॉर्म कराई जा सकती हैं जो कि आपके प्रैक्टिकल में है, प्रैक्टिकल के सिलेबस में है, उसी के आधार पर। यहाँ तक आपको क्लैरिटी आ गई होगी। आप चाहें तो इस पूरे का ना आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जिससे आपको एक क्लैरिटी रहेगी क्या चीज़ है उसका भी और इसका भी आप एक स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, जिससे कि आपको पता हो एक्चुअल में आप तैयारी करनी कैसे आपको। अब जैसे यहाँ अस्सी एम सी क्यू है, हम तो ये कहेंगे अगर आप दिन में आठ घंटे पढ़ते हैं तो कोशिश करिए पाँच से छः घंटे ट्रेड थ्योरी को रिवाइज करिए एंड जो आपका दो से तीन घंटे बचेगा उसको आप इस नॉन टेक वाले पार्ट को दीजिए, ठीक है। क्योंकि ट्रेड थ्योरी में आपको अच्छा स्कोर करना है, नॉन टेक में भी आप अच्छा स्कोर कर लेंगे अगर थोड़ी मेहनत करेंगे। अब आइए डिटेल्ड में सिलेबस देखते हैं। अब डिटेल सिलेबस की बात करें, जो पहला टॉपिक है आपका क्वांटिटेटिव एबिलिटी या एप्टीट्यूड, उन दोनों को मिला के देखेंगे दो पेज पे। तो इसमें आपका जो सिमिलरिटीज़ एंड डिफरेंट, समानताएं और भेद टाइप के क्वेश्चंस हैं, स्पेस विजुअलाइजेशन, अंतरिक्ष दृश्य, ठीक है, जजमेंट या डिसीजन मेकिंग टाइप के क्वेश्चंस, विजुअल मेमोरी टाइप के क्वेश्चंस, रिलेशनशिप के कॉन्सेप्ट जैसे आते हैं कि ये उसकी बुआ लगती है या जो भी है वो लड़की उसकी क्या लगेगी, ऐसे जो क्वेश्चंस आते हैं। एंड नॉन वर्बल रीजनिंग भी या सीरीज भी आपसे पूछी जा सकती है, और कोडिंग और डिकोडिंग के कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं। कोडिंग डिकोडिंग से बेसिकली मतलब क्या है, जैसे आईटीआई को किसी कोड में ये लिखा जाता है, सीटीआई को ये लिखा जाता है, तो इसको क्या लिखा जाएगा, इस तरह के जो क्वेश्चंस आते हैं वैसे क्वेश्चंस भी दो से तीन आपको इसमें मिल सकते हैं, ठीक है। दूसरा टॉपिक आपको जो मिलेगा इसका भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगला है मेन, इसको आपको अच्छे से मेहनत करनी है एंड इसमें अगर आप थोड़ी भी मेहनत कर सकते हैं तो इसमें आप टेन में टेन ला सकते हैं आसानी से। बेसिकली ये मैथमेटिक्स के क्वेश्चन होंगे जिसमें सिंप्लीफिकेशन, नंबर सीरीज, अब नंबर सीरीज मतलब होता है कुछ आपको एक सीरीज दी रहेगी, ठीक है, उसमें कुछ एक बीच में क्वेश्चन मार्क मिसिंग नंबर रहेगा, वो आपको बताना रहेगा, ठीक है। अगला क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, एवरेज या परसेंटेज निकालना। बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चंस होंगे। परसेंटेज के क्वेश्चन थोड़े घुमा के टफ हो सकते हैं, बट आप अगर प्रैक्टिस करेंगे तो आसानी से कर पाएंगे। टाइम एंड वर्क से रिलेटेड क्वेश्चन दो से तीन क्वेश्चन या दो क्वेश्चन कम से कम मिल सकता है आपको। एरिया निकालना किसी रेक्टेंगल का, सर्कल का, स्फेयर का, ठीक है, कोन का, ट्रायंगल, किसी भी चीज़ का एरिया निकालने का आपको आ सकता है, सेगमेंट का आ सकता है, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस एक से दो क्वेश्चन पक्का रहता है इससे, प्रॉफिट एंड लॉस से। सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट, इससे भी एक से दो क्वेश्चन, ठीक है। साधारण ब्याज या चक्रवृद्धि ब्याज से, लाभ और हानि से, area, time and work, and सबसे इंपॉर्टेंट टाइम एंड स्पीड, ठीक है, जिससे ट्रेन पार कर रही खंभे को कितने टाइम में पार करेगी, इस तरह के जो क्वेश्चंस हैं। इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस, लासा और मासा जिसे कहते हैं H C F and L C M से related question, problem on ages, ठीक है, उम्र से रिलेटेड जो सवाल होते हैं कि इतने साल पहले इतनी थी, अभी इसकी दुगनी हो गई तो अभी कितनी होगी, ऐसे सवाल होते हैं ना, वैसे क्वेश्चंस। बार एंड ग्राफ या पिक्टोरियल ग्राफ से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। ये हो गया आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, ये एंड ये मिला के आपका दस क्वेश्चन इनमें से आएगा, ठीक है। अगला आपका टॉपिक है जो कि रीजनिंग एबिलिटी होगा, ठीक है। इसमें जो कंप्रहेंशन रीजनिंग होती है उस पर आपको फोकस करना है। वेन डायग्राम, कोडिंग डिकोडिंग यहाँ भी आपसे पूछा जा सकता है। प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स पूछी जा सकती हैं। स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन टाइप के क्वेश्चन, कुछ स्टेटमेंट दिया होता है ना, उसमें पूछा जाता है हाँ पहला सही है, दूसरा कथन सत्य है, या पहला दूसरे की सही व्याख्या है, इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, वो आ सकते हैं, ठीक। अरिथमेटिक रीजनिंग, जो मैथमेटिक्स से रिलेटेड कुछ रीजनिंग हो सकती है वो भी आ सकती है।
अरिथमेटिकल नंबर सीरीज, कुछ एक नंबर सीरीज होगी, उसमें कोई रिलेशन होगा, बीच में कोई मिसिंग नंबर होगा, आपको उसे बताना होगा। नॉन वर्बल रीजनिंग भी आपसे पूछी जा सकती है। तार्क तार्किक रीजनिंग इसे बोलते हैं, ठीक है, तर्क शक्ति परीक्षण जिसे बोलते हैं, साइलोजिस्टिक रीजनिंग, ये भी आपके एग्जाम में इसमें आ सकता है। सीटिंग अरेंजमेंट काफ़ी पसंदीदा क्वेश्चन होता है किसी भी जो क्वेश्चन सेलेक्टर होता है उनका, तो सीटिंग अरेंजमेंट से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। डिसीजन मेकिंग और लॉजिकल रीजनिंग से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। तो 10 क्वेश्चन आपको यहाँ पे रीजनिंग एबिलिटी से मिलने वाले हैं, ठीक। इसके बाद अगर टॉपिक की बात करें तो वो है आपका जनरल अवेयरनेस। अब जनरल अवेयरनेस में आपको क्या करना है, इसके लिए आपको प्रॉपर न्यूज़पेपर्स एंड कुछ जो चैनल्स हैं डेली बेसिस पे कुछ जनरल अवेयरनेस का आपका प्रिपरेशन कराते हैं यूट्यूब पे फ्री में, कुछ एप्लीकेशंस हैं वहाँ पे आप डेली बेसिस पे टेस्ट दे सकते हैं। इसका नॉलेज ऐसा कि आप इसको जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा रिहर्सल करेंगे, उतनी अच्छी आपकी जनरल अवेयरनेस या जीके हो पाएगी। इसमें करंट अफेयर्स जैसे नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पे क्या चल रहा है करंट अफेयर, वो मेजर जो फाइनेंशियल या इकोनॉमिकल न्यूज होते हैं वो, बजट एंड फाइव इयर्स का प्लान, जो पंचवर्षीय योजना फाइव इयर्स का प्लान या जो बजट में आया, क्या क्या आया, कैसे आया, उसके बारे में, स्पोर्ट्स के बारे में, कौन से गेम में कौन सा पदक दिया गया, किसने क्या जीता, उसके बारे में, ठीक है। बुक्स और उसके ऑथर्स, कुछ फेमस बुक्स, उनके ऑथर्स, उनके राइटर कौन है, वो आप ज़रूर याद रखिए। कुछ अवार्ड्स एंड ऑनर्स, किसको पद्मश्री मिला, किसको भारत रत्न मिला, किसको क्या मिला, ये चीज़ें आप ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है, किसको नोबेल पुरस्कार मिला। साइंस इन्वेंशन एंड डिस्कवरीज, इससे DRDO में क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जा सकते हैं, तो इनको भी आपको अच्छे से याद रख लेना है। साइंस में कौन-कौन से नए इन्वेंशन हुए हैं, किसकी खोज किसने की, किसकी खोज कब हुई थी, ठीक है, कौन से साइंटिस्ट कहाँ से थे, इस तरह की चीज़ें आपको याद रखनी है। कुछ एब्रीविएशंस आपसे पूछे जा सकते हैं, उनका मीनिंग क्या होता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेज पूछे जा सकते हैं, जैसे खेल दिवस कब मनाया जाता है या विज्ञान दिवस कब है, इस टाइप की चीज़ें भी आपसे, पर्यावरण दिवस कब है, कई सारी चीज़ें इस तरह से आपसे पूछी जा सकती हैं जनरल अवेयरनेस में। एंड सबसे इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल एंड नेशनल जो कुछ ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं उनसे रिलेटेड सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, जैसे यूनिसेफ हो गया, कुछ एनजीओ हो गए, ठीक है, वो जो ऑर्गेनाइजेशन है उनसे रिलेटेड भी आपसे सवाल पूछा जा सकता है। इसके बाद एक लास्ट आता है एंड ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है क्योंकि मैक्सिमम केस में मैंने देखा है जो आईटीआई के स्टूडेंट्स हैं वो इंग्लिश से बहुत डरते हैं, लेकिन इंग्लिश पे यहाँ क्वेश्चंस आएंगे एंड आप लोग इंग्लिश में इतना डरते हैं कि आपको एम्प्लॉयबिलिटी स्किल भी हिंदी में पढ़ने के लिए चाहिए होती है हमेशा। तो यहाँ पे सिनोनिम्स जिसे पर्यायवाची कहते हैं, एंटोनिम्स यानी विलोम शब्द, सेंटेंस में कुछ एरर रहेगी उसको आपको करेक्ट करना रहेगा, ऐसे क्वेश्चंस।
सेंटेंस का correction, fill in the blank, खाली स्थान रहेगा वहाँ पे आपको कुछ सही प्रीपोजिशन या सही वर्ब आपको फिल करनी रहेगी, एंड सेंटेंस का अरेंजमेंट, ठीक है, वर्ड का अरेंजमेंट, कुछ जो है रैंडमाइज करके वर्ड दिए रहेंगे। जैसे यहाँ पे हम दे दें मेनली यहाँ लिख दें, ऑन यहाँ लिख दें, द यहाँ लिख दें, फोकस यहाँ लिख दें, टॉपिक यहाँ, लाइक यहाँ, इस टाइप का। तो उसे आपको क्या करना होता है, एक सही सेंटेंस के रूप में सेट करना होता है। तो ऐसे क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं और कंप्रहेंशन से रिलेटेड सवाल भी, कुछ पैराग्राफ दे दिया गया, कुछ दे दिया गया पैसेज टाइप का, उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आ सकते हैं इंग्लिश में। तो 10 नंबर सॉलिड आपके यहाँ से भी बनेंगे अगर आप अच्छे से तैयार कर लेते हैं। 10 में कम से कम 6 से 7 क्वेश्चन आप यहाँ से गेन कर सकते हैं, सही कर सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट आपको जो मैथ वाला पोर्शन है ना, इस पर आपको अच्छे से ध्यान देना है। यहाँ पे आपको कोशिश करनी है 10 में कम से कम आपका टारगेट लेके चलना है कि आप मिनिमम 8 नंबर ज़रूर यहाँ से लेकर आओगे। ठीक, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपको आसान लगेगा। एंड सच बताएं, अगर आप अभी जो आपके पास टाइम रहेगा ना 2 से 3 मंथ, अगर इसमें सच में आप मेहनत कर लेते हो तो आपको खुद में फील होगा कि हाँ अब आप एग्जामिनेशन के लिए तैयार हो। ठीक है, अभी हो सकता है आपके आईटीआई के रिजल्ट्स आएंगे या आए होंगे, आपके 80% होंगे, 90% होंगे, 95% भी होंगे, बट उन रिजल्ट्स को लेके ना बहुत ज़्यादा आपको उछलना नहीं है, बहुत ज़्यादा आपको ऊपर नहीं पहुंच जाना है किसी और के कहने से हाँ तुम्हारे तो 90% हैं तुम तो कर सकते हो। ऐसा नहीं है। आईटीआई आपने कैसे पास किया है आपको भी पता होगा, ठीक है, कितनी मेहनत आपने की थी, कहाँ से क्वेश्चन आए थे, कैसे आपने रटा था या समझा था। तो थ्योरी की बुक आपने खोली भी है या सिर्फ आप भारत स्किल एंड निमी का पीडीएफ पढ़ के पास हुए हैं, तो वो चीज़ें दूसरा चाहे जो आपका परसेंटेज देख के कहे, आपको पता होना चाहिए कि आप कहाँ हैं, आप कितने लेवल पे हैं, आपकी कितनी पढ़ाई हुई है। दूसरे तो कुछ भी कहेंगे, उनके चढ़ाने से आपको ऊपर भी नहीं चढ़ना है, उनके गिराने से आपको नीचे भी नहीं गिरना है। ठीक है, तो आपको अपना जजमेंट, अपना जज खुद बनना है, अपना डिसीजन मेकर खुद बनना है, तभी आपकी तैयारी अच्छी हो पाएगी। ठीक है, हो सकता है अभी आपने 100 में 100 स्कोर किया होगा ट्रेड थ्योरी में, लेकिन क्या आप सच में खुद से सवाल करिए कि क्या आप 100 में 100 सच में लाने लायक हैं या आपने पढ़ा था उतना? आपको अपनी बुक के सारे टॉपिक्स याद हैं? अगर हम कहें कि आपका जो आईटीआई का ट्रेड थ्योरी का बुक है उसके जितने टॉपिक हैं आप 5 मिनट में हमको लिख के दिखाइए क्या क्या टॉपिक्स हैं, इवन चैप्टर के नाम आप लिख के दिखा दीजिए। अगर आप उतनी चीज़ें कर लेते हैं तो हम ये मानेंगे यस आपकी ट्रेड थ्योरी बहुत अच्छी है, आप इसको क्वालिफाई कर सकते हैं। अगर आप वो चीज़ नहीं कर पा रहे हैं तो भाई बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है एंड समय कम है, आपको मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है, अब आते हैं हम लोग सेक्शन बी पे, जिसमें से कि आपके 80 एमसीक्यू रहेंगे, टोटल 80 क्वेश्चंस रहेंगे एंड यही आपको सिलेक्शन दिलाने वाला है। वो तो जो है वो बोनस है, उसको आप जितना अच्छा गेन कर लेंगे आपको अच्छा मिल ही जाएगा। इसमें जो आपका ट्रेड थ्योरी है उसी से सारे क्वेश्चंस रहने वाले हैं, लेकिन ट्रेड थ्योरी मतलब ये नहीं कि भारत स्किल अनिमी वाला पीडीएफ या कहीं से सवाल उठा लिए। आप प्रॉपर क्वेश्चंस बुक को पढ़िए, थ्योरी को, पूरी बुक को एक नॉवेल की तरह पढ़ डालिए एंड उससे जितने क्वेश्चंस निकल के आते हैं उनको करिए, मॉक टेस्ट दीजिए। ऑनलाइन बहुत सारे ऐप हैं, फ्री में आपको मॉक टेस्ट दिलाएंगे। साथ ही हम भी आपके लिए क्वेश्चंस ज़रूर ले आएंगे ट्रेड थ्योरी के अच्छे अच्छे, जिससे कि आपकी तैयारी DRDO की अच्छी हो सके। तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी ट्रेड थ्योरी को अच्छे से पढ़ लेना है तो आप बहुत अच्छा इसमें कर पाएंगे। तो इससे ज़्यादा इसमें शायद बताने की ज़रूरत नहीं है, सिलेबस अभी आपको क्लियर हो गया होगा। एंड अब इसके साथ साथ आप लोग लग जाइए अच्छे से तैयारी में, जिससे कि फॉर्म भरने के बाद आपके पास जो भी टाइम रहे उसमें आप डेली बेसिस पे अच्छे से तैयारी करके एग्जामिनेशन को आसानी से एंड सही तरीके से क्वालिफाई कर पाएंगे। मेरा जितना सपोर्ट आपको हो सकेगा मैं उतना प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा इस एग्जामिनेशन के लिए, जिससे कि आप लोग को मेरी तरफ से जो हेल्प हो पाए, शायद उससे अगर आपको दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट का भी फ़ायदा होगा तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। Thank you very much. Video अगर पसंद आई तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, साथ ही कमेंट कीजिएगा क्या आपको वीडियो प्रॉपर समझ में आई या नहीं। एंड अगर आपको इसमें कुछ और भी डिटेल में चाहिए वीडियो तो हम ज़रूर आपके लिए बना देंगे प्रॉपर, जिससे कि आपको आसानी और समझने में। चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको आईटीआई से रिलेटेड हर तरह की जॉब्स, अप्रेंटिसशिप, अपडेट, सिलेबस के स्टडी एंड सब कुछ यहाँ पे मिलता रहेगा। Thank you very much.